आरे दोस्तों, फे डिसूजा यहाँ, आज हम एक रोमांचक यात्रा पर निकलने वाले हैं, स्कूटर्स के बारे में बात करने के लिए तयार हैं, ये छोटे लेकिन शक्तिशाली वाहन हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए हैं, इंडिया में स्कूटर्स हर ज दिनों, स्कूटर चुनना इतना आसान नहीं है, बाजार में इतने सारे आप्शिन्स हैं कि सही स्कूटर चुनना एक चुनौती बन सकता है, क्या आप पेट्रॉल एंजिन की जानी पहचानी आवाज के साथ बने रहते हैं, या आप एलेक्ट्रिक पर छलांग लगाते हैं, दोनों के अपने फायदे और नुकसान हैं, आज हम ठीक यही जानने वाले हैं, the great petrol versus electric scooter debate, हम दोनों प्रकार के scooters की तुलना करेंगे, हम सब कुछ breakdown करेंगे, weighing the pros and cons, ताकि आप एक informed decision ले सकें, जो आपके और आपके lifestyle के लिए सही हो, हम performance, cost, maintenance और environmental impact पर चर्चा करेंगे, चाहे आप budget पर student हो, working professional हो, या कोई ऐसा व्यक्ति हो, जो commute करने के लिए बस एक eco friendly तरीका ढून रहा हो, हमने आपको cover कर लिया है, चलो शुरू करते हैं, इस यात्रा में हम आपको बताएंगे कि कौन सा scooter आपके लिए best है, और क्यों? पेटरल स्कूटर्स जेनरेशन से इंडिया में go-to रहे हैं, ये स्कूटर्स हमारे जीवन का एक अभिन्न हिस्सा बन चुके हैं, और हर गली, हर नुकड़ पर इनकी मौजूदगी हमें एक familiar comfort देती हैं, वे familiar हैं, reliable हैं, और हम सभी जानते हैं कि वे कैसे काम करते हैं, चाहे स्कूल जाना हो, office जाना हो, या market में shopping करनी हो, पेटरल स्कूटर्स हमेशा ready रहते हैं, पेटरल स्कूटर्स का सबसे बड़ा advantages में से, एक उनकी widespread availability है, हर शहर, हर कस्बे में आपको इनकी dealerships मिल जाएंगी, और हर model की variety भी, इंडिया में किसी भी गली में चलें, और आपको ए साथ ही, पेटरल पंप पर filling up करने में minutes लगते हैं, जिससे आप पलक जपकते ही road पर वापस आ जाते हैं, लॉंग journeys पर भी आपको fuel की चिंता नहीं करनी पड़ती, क्योंकि पेटरल पंप हर जगह available हैं, हालांकि पेटरल स्कूटर्स अपने downsides के साथ भी आते हैं, इनका smoke औ और exhaust fumes environment के लिए harmful होते हैं, fuel की बढ़ती कीमत वास्तव में आपके wallet पर भारी पड़ सकती है, और चलिए air pollution के बारे में मत भूलना जो इसमें contribute करते हैं, इन सब के बावजूद, पेटरल स्कूटर्स की popularity कम नहीं हुई है, क्योंकि convenience और familiarity का कोई मुकाबला नहीं अब बात करते हैं block के new kid के बारे में, electric scooters. ये sleek और silent riders तेजी से इंडिया में popularity हासिल कर रहे हैं और अच्छे कारण के लिए. सबसे पहले electric scooters incredibly eco-friendly हैं. वे zero tailpipe emissions produce करते हैं, जिसका अर्थ है सभी के लिए cleaner air. एक ऐसे future की कलपना करें जहां हमारे शहर शांत हो और हवा में सां लेना आसान हो. यही electric vehicles का वादा है. उसके उपर electric scooters की सवारी करना अविश्वसनिय रूप से मज़ेदार है. Instant torque और responsive handling के साथ वे एक जिपी और enjoyable riding experience प्रदान करते हैं. साथ ही noisy engines और smelly exhaust fumes को अलविदा कहना एक निश्चित जीत है. आएए अपने scooter के साथ electric जाने के perks के बारे में थोड़ा और जाने. सबसे बड़े advantages में से एक है cost savings. इसके बारे में सोचो, electricity, petrol की तुलना में काफी सस्ता है, जिसका अर्थ है कि आप long run में fuel पर काफी पैसे बचाएंगे. साथ ही, electric scooters को कम maintenance की आवश्यक्ता होती है. नो more oil changes, filter replacements और engine tune-ups. लेकिन इतना ही नहीं. इंडिया में कई राज्य सरकारें electric vehicles खरीदने के लिए subsidies और incentives प्रदान करती हैं, जो उन्हें और भी अधिक affordable बनाती हैं. Section 5. Real Stories, Real Savings. Meet Electric Scooter Owners. In this segment, we dive into the lives of individuals who have embraced electric scooters and are reaping the benefits. From students to professionals, these stories highlight the diverse ways electric scooters are making a difference. सिर्फ हमारी बात मत मानिये. आइए. उन असली लोगों से सुनते हैं जिन्होंने electric scooters पर switch किया है. These are real people with real experiences, sharing how electric scooters have transformed their daily routines and finances. Bangalore की एक college student Priya से मिले, जो अपने electric scooter का यूस campus के चारों और घूमने और अपनी part-time job तक जाने के लिए करती है. Priya finds her electric scooter to be incredibly convenient for navigating the sprawling campus and reaching her job on time. वा कहती है, मुझे कॉंस्टली बढ़ती पेट्रल की कीमतों के बारे में चिंता न करने से प्यार है. With the rising costs of petrol, Priya appreciates the financial relief her electric scooter provides. She no longer has to budget for fuel, which allows her to save money for other important expenses. साथ ही, मेरा electric scooter इतना शान्थ है, मैं किसी को डिस्टर्ब किये बिना सुभह जल्दी अपने hostel से बाहर निकल सकती हूँ. The quiet operation of her scooter means she can leave early in the morning without disturbing her roommates or neighbors, making it perfect for her early morning classes and shifts. फिर मंबाई में एक marketing executive राहूल है, जो city के notorious traffic को माद देने के लिए अपने electric scooter का यूज करते हैं. रहूल, a marketing executive in Mumbai, uses his electric scooter to navigate through the city's infamous traffic jams, making his commute much more efficient. ये एक गेमचेंगर है, वी कहते हैं. For रहूल, the electric scooter is a game changer. It has significantly reduced the time he spends stuck in traffic, allowing him to be more productive and less stressed. में अपने देली कम्यूट बर बहत समय और पेसा बचाता हूँ. He mentions that he saves a considerable amount of time and money on his daily commute, which he can now invest in other aspects of his life. साथ ही, पर्किंग एक्दम आसान हैं. Additionally, parking is a breeze with his electric scooter. Unlike cars, which require large parking spaces, his scooter can be parked almost anywhere, adding to its convenience. ये कुछ उदाहरन हैं कि कैसे electric scooters लोगों के जीवन में एक वास्तविक बदलाव लाहे हैं. These are just a few examples of how electric scooters are making a real difference in people's lives. From saving money to reducing stress and improving convenience, the benefits are clear. As more people switch to electric scooters, we can expect to see even more positive changes in our communities. Section 6, The Price Tag, Weighing Your Options ठीक है, आये रूम में elephant को address करें, the cost. ये सच है कि electric scooters में आम तौर पर उनके petrol समकक्षों की तुलना में higher upfront cost होती है. हालांकि, bigger picture पर विचार करना महत्वपूर्ण है. Lower running costs, government subsidies और maintenance पर संभावित बचत के साथ, electric scooters वास्तव में, long run में अधिक affordable साबित हो सकते हैं. ये ownership की total cost की गणना करने के बारे में है. साथ ही, जैसे जैसे technology advance होती है और production का scale up होता है, electric scooters की कीमत में और गिरावट आने की उम्मीद है, जो उन्हें और भी आकर्शक option बनाती है. Section 7. The infrastructure factor charging stations versus Petrol pumps Electric scooters के बारे में एक valid concern charging infrastructure की availability है. जबकि petrol pumps इंडिया में हर जगह हैं, charging stations अभी भी relatively limited हैं, खासकर छोटे शहरों में. हालांकि अच्छी खबर यह है कि government और private companies देश भर में charging infrastructure के विस्तार में तेजी से निवेश कर रहे हैं. हम public places, residential areas और यहां तक की highways के किनारे भी अधिक से अधिक charging stations को pop-up होते हुए देख रहे हैं. इसके अलावा, कई electric scooter owners अपने vehicles को राद भर घर पर ही चार्ज करते हैं, जिससे charging stations के बार-बार जाने की आवश्यक्ता समाप्थ हो जाती है. तो कौन सा scooter शीर्ष पर आता है? खैर, यह सब आपकी individual needs और priorities पर निर्भर करता है. यदि आप tight budget पर हैं और आपको readily available और familiar option की आवश्यक्ता है, तो petrol scooter जाने का रास्ता हो सकता है. लेकिन अगर आप अधिक environmentally friendly, cost effective और technologically advanced option की तलाश कर रहे हैं, तो electric scooter revolution में शामिल होना, निश्चित रूप से विचार करने योग्य है. अंतता, आपके लिए सबसे अच्छा scooter आपके budget, daily commute और personal preferences पर निर्भर करता है. Section 9. Buckle up for the future. Embracing sustainable transportation. जैसे-जैसे हम अधिक sustainable future की ओर बढ़ रहे हैं, electric vehicles, जिसमें scooters भी शामिल हैं, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए तैयार हैं. Electric scooter चुनकर आप न केवल परिवहन का एक साधन चुन रहे हैं, आप एक cleaner, greener future का हिस्सा बनना चुन रहे हैं. तो यह रहा आपके लिए, petrol versus electric scooter debate पर जानकारी, हमें उम्मीद है कि यह जानकारी आपको एक informed decision लेने का अधिकार देगी, जो आपके और हमारे planet के लिए सही हो. अगली बार तक, ride safe और ride smart.